नमस्कार गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Studylift में। और आज हम लेकर आए हैं उत्तर प्रदेश की राजनीतिक, भौगोलिक और सामान्य ज्ञान से संबंधित क्वेश्चंस जो कि upsssc और वनडे एग्जाम में अधिकतर पूछे ही पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, आकार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश की भौगोलिक स्थिति है लंबवत, बी त्रिभुजाकार, सी चतुर्भुजाकार और ऑप्शन डी है परवलयाकार। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए लंबवत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर भारत, उत्तर प्रदेश भारत के क्षेत्र का कुल कितने प्रतिशत है? तो ऑप्शन ए है 7.83 प्रतिशत, ऑप्शन बी 7.33 प्रतिशत, ऑप्शन सी 7.43 प्रतिशत, ऑप्शन डी है 7.63 प्रतिशत। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 7.33 प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश किन दो राज्यों के बीच स्थित है? Option A Rajasthan Madhya Pradesh, option B Madhya Pradesh Gujarat, option C Maharashtra Gujarat और ऑप्शन डी है मध्य प्रदेश महाराष्ट्र। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Maharashtra Gujarat. Next question देखते हैं, उत्तर प्रदेश की सीमा कितने देशों की सीमा को स्पर्श करती है? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी एक और ऑप्शन डी है एक भी नहीं। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी एक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपी की सीमा को सर्वाधिक स्पर्श करने वाला राज्य? Option A Madhya Pradesh, option B Himachal Pradesh, option C Haryana और ऑप्शन डी है उत्तराखंड। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option A Madhya Pradesh. Next question देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपाल की सीमा उत्तर प्रदेश के कितने जिलों को स्पर्श करती है? ऑप्शन ए छः, ऑप्शन बी पाँच, ऑप्शन सी आठ और ऑप्शन डी है सात। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी सात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यूपी का सबसे पूर्वी जिला है? Option A Shamli, option B Ballia, option C Saharanpur और ऑप्शन डी है सोनभद्र। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B Ballia. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूनतम क्षेत्रफल वाला जिला है? Option A Ghaziabad, option B Hapur, option C Bhadohi और ऑप्शन डी है लखीमपुर। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Bhadohi. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यूपी का सर्वाधिक राज्यों को स्पर्श करने वाला जिला? Option A Ballia, option B Saharanpur, option C Sonbhadra और ऑप्शन डी है आगरा। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है सोनभद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक जिलों को स्पर्श करने वाला जिला? Option A Lakhimpur, option B Badaun, option C Hardoi और ऑप्शन डी है ललितपुर। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Hardoi. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपी को कितने भौतिक भागों में बांटा गया है?
ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी नौ और ऑप्शन डी है पाँच। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोनकर और कैमूर की पहाड़ियाँ किन जिलों में स्थित हैं? तो option A Lalitpur Jhansi, option B Mirzapur Sonbhadra, option C Banda Chitrakoot, option D Jalaun Hamirpur. तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी मिर्जापुर सोनभद्र। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपी की जलवायु को कितने भागों में बांटा गया है? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी नौ, ऑप्शन डी दो। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी दो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपी का सर्वाधिक वर्षा वाला जिला? Option A Mathura, option B Gorakhpur, option C Bareilly और ऑप्शन डी है लखीमपुर। गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B Gorakhpur. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से हिमालयी नदी नहीं है। Option A Ganga, option B Yamuna, option C Sharda, option D Chambal. तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D Chambal. Next question देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी सबसे अधिक बीहड़ का निर्माण निर्माण करती है? Option A Yamuna, option B Brahmaputra, option C Chambal, option D Ganga. तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Chambal. Next question देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शाकंभरी देवी का मेला कहाँ लगता है? Option A Sonbhadra, option B Saharanpur, option C Bhadohi, option D Prayagraj. तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B Saharanpur. Next question देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश की जलवायु को कुल कितने भागों में बांटा गया है? ऑप्शन ए सात, ऑप्शन बी आठ, ऑप्शन सी पाँच, ऑप्शन डी नौ। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी नौ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दुधवा नेशनल पार्क स्थित है? Option A Kushinagar, option B Lakhimpur Kheri, option C Sonbhadra, option D Shravasti. तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B Lakhimpur Kheri. Next question देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत माता मंदिर स्थित है? Option A Agra, option B Varanasi, option C Prayagraj और ऑप्शन डी है जौनपुर। तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी वाराणसी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्दू को राज्य की द्वितीय भाषा घोषित किया गया। Option A 1947, option B 1989, option C 1987 और ऑप्शन डी है 1991। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी 1989। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिस्मिल्लाह खां का संबंध है। Option A tabla, option B pakhawaj, option C शहनाई और ऑप्शन डी है ठुमरी। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी शहनाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शंभू महाराज का संबंध है। Option A thumri, option B ख्याल गायक, ऑप्शन सी कथक, ऑप्शन डी गायक। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C Kathak. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में अफीम का कारखाना है। Option A Ghazipur, option B Shahjahanpur, option C Gonda और ऑप्शन डी है गोरखपुर। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए गाजीपुर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गोविंद बल्लभ पंत सागर बांध किस नदी पर स्थित है? Option A Betwa, option B Saryu, option C Son, option D Rihand. तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option D Rihand. Next question देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुलहर झील है। तो option A Pratapgarh, option B Pilibhit, option C Jhansi, option D Lakhimpur Kheri. तो गाइज इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B Pilibhit. Next question देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश का विभाजन कब हुआ? Option A 1956, option B 1950, option C 2000 और ऑप्शन डी है 2004। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C 2000। Next question, Uttar Pradesh में राज्यसभा की कुल सीट्स हैं। Option A 80, option B 425, option C 31 और ऑप्शन डी 100। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी 31। अब देखते हैं गाइस आज का नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, माता टीला बांध कौन सी नदी पर स्थित है? Option A Rihand, option B Betwa, option C Saryu और ऑप्शन डी है सोन। तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है option B Betwa. Next question है हमारा, और यही क्वेश्चन हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन है, नौचंदी मेला लगता है। Option A Mathura, option B Meerut, option C Barabanki, option D Agra. तो गाइस इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी मेरठ। तो गाइज आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। और यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आया है, क्वेश्चंस अच्छे लगे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।